हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल कशिश जुयाल पर। आज मैं आपके लिए फिर से एक नया टॉपिक लेकर के आई हूँ, जो आपके competitive exams चाहे वो कोई भी हो, में काफ़ी यूज़फुल रहने वाले हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हमने सहायक लेखाकार के एग्ज़ाम में पूछे जाने वाली जो आपकी हिंदी की विषय सूची थी, जिसका पहला टॉपिक आपका विलोम शब्द का था, उसके बारे में विस्तार से पढ़ा था। आज हम उसी विषय सूची का दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे। इससे पहले कि हम उस टॉपिक को स्टार्ट करें, हम कुछ चीज़ों को जान लेते हैं। क्या होता है, हमारे अंदर जो भी भाव उत्पन्न होते हैं उनको बताने का काम कौन करता है? हमारे शब्द। किसी भी भाषा की समृद्धि किस पर निर्भर करती है? हमारे शब्दों पर। अतः जो हमारे जो शब्द होते हैं उनका हमारे जो जीवन शैली होती है उसमें बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। भाषा में हम क्या करते हैं, अपने लगातार नए नए शब्द शामिल करते रहते हैं। हिंदी भाषा में उत्पत्ति के आधार पर निम्नलिखित प्रकार के शब्द संग्रह देख सकते हैं। मैंने आपको स्क्रीन पे भी दिखाया है, जिसमें आपके तत्सम तद्भव, देशी, विदेशी और अन्य शब्द शामिल हैं। तो हम आज इसी उसमें से तत्सम तद्भव शब्दों के बारे में पढ़ेंगे, जो कि आज का टॉपिक रहने वाला है हमारा। आज इस लेख में जो हम तत्सम तद्भव शब्दों के बारे में पढ़ेंगे उसे मैं आपको विस्तार से बताऊंगी और आप इस लेख को सावधानीपूर्वक और पूरा पढ़ें। इससे संबंधित किसी भी तरह की आपके मन में कोई शंका है या कोई सवाल है, उसके
निराकरण के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसे सुलझाने का प्रयास करेंगे।
चलो स्टार्ट करते हैं तत्सम तद्भव। यहाँ पर तत्सम जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, तत् प्लस सम, जिसका मतलब होता है ज्यों का त्यों, अर्थात संस्कृत के समान। यहाँ पर तत् तत् का मतलब होता है उसके, और सम यानी आप समान भी बोल सकते हैं, जैसा भी बोल सकते हैं या फिर जैसे भी। तो उसके समान यानी कि संस्कृत के समान। आप यहाँ पर सम से याद रख सकते हैं कि जहाँ पर अगर पूछा जाए कि सम में, यानी कि अगर क्वेश्चन में पूछा जाता है आपसे कि निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द को छांटिए, तो आप सम से एक आइडिया लगा सकते हैं कि यहाँ पर सम है लास्ट में, तो ये सम किससे रिलेटेड है, संस्कृत शब्द से। तो इससे क्या होता है, आपको जो क्वेश्चन है उसको क्वेश्चन को करने में आसानी हो जाती है, क्योंकि आपके माइंड में एकदम से क्लिक हो जाता है कि यहाँ पर तत्सम पूछा गया है, यानी कि सम है लास्ट में, तो सम यानी संस्कृत से रिलेटेड है, मतलब जो शब्द संस्कृत से सीधे आए हुए हो, या आप कह सकते हैं जो संस्कृत से मिलकर बने हुए हों। जो संस्कृत वर्ड होए हैं, जो सब संस्कृत के वर्ड होते हैं उनका उच्चारण करना कठिन होता है। क्या होता है, जब हम संस्कृत के शब्दों को बोलते हैं तो हल, हम जब संस्कृत के वर्ड यूज़ करते हैं तो हमारी जो टंग होती है उस पर हल्का सा स्ट्रेस पड़ता है उन वर्ड्स को बोलने में। तो आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि तत्सम शब्द कौन-कौन से हैं। यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, जैसे आपका आम्र, आम्र यहाँ पर हमने किसके लिए यूज़ किया है, आम्र यानी इसको हिंदी में बोलते हैं हम आम।
कर्ण कर्ण यानी ये रिलेटेड है कान से। का, कान को हम हमारे हिंदी में इजी वे में हम बोलते हैं कान पर इसको संस्कृत में हम बोलते हैं कर्ण। फिर है आपका क्षेत्र फिर है आपका अर्पण आश्चर्य ग्राम घृणा अग्नि वायु सूर्य पुत्र आदि। ये सब क्या हैं आपके? तत्सम शब्द हैं। फिर आता है आपका तद्भव शब्द। तद्भव शब्द क्या होते हैं? ऐसे शब्द जो निकले तो संस्कृत से ही हैं, परंतु क्या होता है, उनका स्वरूप बदल जाता है। उनका जो मतलब जो उनका रूप होता है वो परिवर्तित हो जाता है। यहाँ पर भी तद्भव को भी हमने दो उसमें डिवाइड किया गया है, तत् प्लस भव, यानी तत् यानी उसके उसके यानी संस्कृत, अब प्लस यानी भव, भव यानी बना हुआ, बना हुआ बोल सकते हो या परिवर्तन बोल सकते हो। मतलब जो संस्कृत से बना हुआ है या संस्कृत को परिवर्तित करके बना हुआ है, तो ये हो गया तद्भव। इसके एग्जाम्पल मैंने दे रखे हैं, दूध, नाच, घी, पोता, भाई, माथा, मोर आदि। आजकल क्या हो गया है, समय और परिस्थिति की वजह से हम लोगों ने क्या कर दिया है कि अपनी सुविधा के अनुसार जो संस्कृत शब्द थे उनको हिंदी में कन्वर्ट कर दिया है। मतलब अब आजकल लोग बहुत कम संस्कृत वर्ड यूज़ करते हैं। हर कोई मतलब हिंद, हम लोग अपने बातों के लिए हम लोग क्या करते हैं, इजी वे ढूंढते हैं कि जो सामने वाला है उसको हम अपने बातों को इजी वे में समझा सके, ताकि वो जल्दी हमारी बातों को समझ जाए। अब हम क्या करेंगे, तत्सम और तद्भव शब्दों में अंतर समझेंगे। यहाँ पर मैंने कुछ संस्कृत शब्द लिए हैं, आप देख सकते हैं। पहला है हस्त। हस्त को हमने इजी वे में बोला तो हथ, और हथ के बाद बनाइए हाथ। मतलब हस्त जो है ये एकदम से हाथ नहीं बना, ये चेंज होता रहा। पहले ये हस्त से हथ हुआ, हथ से हाथ हुआ। आपको पता है कि संस्कृत से डायरेक्ट हिंदी नहीं बनी है। संस्कृत के बाद पहले प्राकृत आई, पाली आई, अपभ्रंश, ऐसी कई भाषाएँ बनी, तब जा कर के हमारी हिंदी आई। ऐसे ही हमने जो हमारा हस्त है, जो हमारी संस्कृत भाषा भाषा में यूज़ किया गया, उसके बाद ये प्राकृत में कन्वर्ट हुआ, जो कि बना हथ। फिर उसके बाद ये हिंदी में कन्वर्ट हुआ हाथ। अब हम हस्त के लिए क्या यूज़ करते हैं, हाथ। अब हम ऐसे नहीं बोलते कि हम हस्त, अब हम हाथ बोलते हैं, हम इजी वे में बोलते हैं। ऐसे ही संध्या का आपका क्या हुआ, प्राकृत भाषा में ये हुआ संझा, कई कई जगह बोला गया इसको साँझ। फिर इसको और इजी वे में लाने के लिए इसको इसके लिए हमने यूज़ किया शाम। तो क्या हुआ, संध्या से जो ये प्राकृत भाषा का जो संध्या है और साँझ है ये हट गया। तो संध्या को हमने क्या बोला, शाम। ऐसे ही कर्पूर, कर्पूर के बाद कन्वर्ट हुआ कपूर, फिर उसको और इजी वे में बोला हमने कपूर। उज्ज्वल, उज्ज्वल के बाद हुआ उज्जल, और अब हम बोलते हैं उसको उजला। जो ये प्राकृत वाले जो भाषा भाषा के वर्ड थे ये बीच में से हट करके बहुत ही इजी वे में हिंदी में आ गए। संस्कृत का संबंध हिंदी से हो गया। अब कहते हैं हिंदी का संबंध संस्कृत से क्यों है? जब हिंदी भाषा का व्याकरण दिया जा रहा था तो हमने जो व्याकरण की मदद ली थी वो संस्कृत से ही आई थी। जो ये हिंदी है, हिंदी और संस्कृत का आपस में घनिष्ठ संबंध है। नहीं तो जो ये संस्कृत है वो हिंदी की माँ नहीं है। ये संस्कृत हिंदी की दादी परदादी पता नहीं कितनी भाषाओं से कन्वर्ट होकर के तब हिंदी में आई है। इससे मत, इसका मतलब यह है कि हिंदी से पहले भी कई भाषाएँ आई जो तब जाकर के हमारी हिंदी आई।
ये तो था तत्सम तद्भव शब्द क्या होते हैं। अब आप मेरी नेक्स्ट वीडियो में तत्सम तद्भव शब्दों को पहचानने की क्या ट्रिक है, उन शब्दों को हम एग्ज़ाम्स में अगर पूछा जाता है तो उनको हम किस तरह से पहचानेंगे, इसके बारे में विस्तार से नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, समझ में आई होगी। मेरी नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।